Welcome friends, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है धारा 35A। क्या आप जानते हैं कि भारत के आप किसी भी राज्य में अपनी ज़मीन जायदाद खरीद सकते हैं, अपना घर बसा सकते हैं, लेकिन उनमें जम्मू कश्मीर शामिल नहीं है। ऐसा लगता है कि जम्मू कश्मीर भारत का राज्य है ही नहीं। यहाँ के कुछ प्रावधान ऐसे ही हैं। लेकिन आपको इतना भी जान लेना चाहिए कि जम्मू कश्मीर भारत का था, है और रहेगा। चलिए आगे आपको दिखाते हैं। धारा 370 और 35A। 370 के बारे में हमने पहले बात कर लिया है। जब ये क्लास खत्म होने लगेगी तो लास्ट में आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, उस पर आप देख लीजिएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी लिंक। धारा 370 ए जरूर देखिएगा। देखिए समझते हैं क्या है 35A। अगर धारा 35A हट जाती है जम्मू कश्मीर से तो आप जम्मू कश्मीर में अपना घर बसा सकते हैं, यानी कि वहाँ पर ज़मीन खरीद सकते हैं। चलिए दिखाते हैं। देखिए धारा 35A के बारे में बहुत से कट्टरपंथी और बहुत से राजनीतिक दल अपना अपना फायदा उठाते हैं। जम्मू कश्मीर में धारा 35A हटाने की बात भर पर बवाल मचा हुआ है। कट्टरपंथियों के साथ साथ राजनीतिक दलों को ये बात पच नहीं रही है। आइए जानते हैं क्या है धारा 35A। जम्मू कश्मीर में धारा 35A हटाने की बात पर बवाल मचा हुआ है। इसको आपने अभी देख लिया और जानते भी हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस अध्यक्ष और लोकसभा सांसद फारूक अब्दुल्ला ने तो यहाँ तक कह दिया कि संविधान की धारा 35A को रद्द किए जाने पर राज्य विद्रोह की स्थिति पैदा होगी। आप भी जानिए आखिर क्या है ये धारा। आइए दिखाते हैं। संविधान में जिक्र नहीं। आपको जानकर हैरानी होगी कि संविधान की किताबों में न मिलने वाला अनुच्छेद 35A जम्मू कश्मीर की विधानसभा को यह अधिकार देता है कि वह अस्थायी नागरिक की परिभाषा तय कर सके। और आगे देखिएगा, एक बात मैं आपको याद दिला दूं, ये सारी जानकारी जो आप देख रहे हैं इंटरनेट के सोर्स से प्राप्त हुई है, जिसका सोर्स है आज तक, भारत का सुप्रसिद्ध न्यूज़ चैनल और मीडिया आज तक। आप आज तक की वेबसाइट से ये सारी जानकारी देख रहे हैं, इसे आप वहाँ से प्रूफ और सिद्ध कर सकते हैं। PVR Study के बारे में कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेता है। आगे दिखाते हैं आपको संविधान की अनुच्छेद 35A को 14 मई उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रपति के आदेश से संविधान में जगह मिली थी। कब से लागू हुआ ये? 14 मई उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा राज्य देश राज्य यानी कि आज़ाद हुआ। उसके बाद उसके 8 साल बाद ये कार्यक्रम वहाँ पर लागू कर दिया गया। संविधान सभा को लेकर सांसद की किसी भी कार्रवाई में कभी अनुच्छेद 35A को संविधान का हिस्सा बनाने के संदर्भ में किसी संविधान संशोधन या बिल लाने का जिक्र नहीं मिलता है। अनुच्छेद 35A को कानून लागू करने के लिए तत्कालीन सरकार ने धारा 370 के अंतर्गत प्राप्त शक्ति का इस्तेमाल किया था। क्या है पूरी धारा, ध्यान दीजिएगा।
35A में जम्मू कश्मीर भारत सरकार, ध्यान दीजिएगा, जम्मू कश्मीर सरकार और वहाँ की विधानसभा को अस्थायी निवासी की परिभाषा तय करने का अधिकार मिलता है और इसका मतलब है कि राज्य सरकार को यह अधिकार है कि वो आज़ादी के वक्त दूसरी जगहों से आए शरणार्थियों और अन्य भारतीय नागरिकों को जम्मू कश्मीर में किस तरह की सहूलियत दे अथवा नहीं दे। मतलब जम्मू कश्मीर वाले चाहें जो वो कर सकते हैं, चाहे वो बाहर से आने वाले लोगों को अच्छी सुविधा दें और अपने देश के लोगों को वहाँ पर जाने पर उनके साथ दुर्व्यवहार कर सकते हैं। 14 मई उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने एक आदेश पारित किया था। इस आदेश के जरिए भारत के संविधान में एक नया अनुच्छेद 35 से जोड़ दिया गया। नहीं खरीद सकते आप वहाँ पर जमीन। जी बिल्कुल, बहुत कम लोगों को पता है कि अनुच्छेद 35 से धारा 370 का हिस्सा है। इस धारा की वजह से कोई भी दूसरे राज्य का नागरिक जम्मू कश्मीर में ना तो संपत्ति खरीद सकता है और न ही वहाँ का अस्थायी नागरिक बनकर रह सकता है। लेकिन एक बात ध्यान दें, कोई भी पाकिस्तानी वहाँ पर जब आ करके रह सकता है, वहाँ की नागरिकता प्राप्त कर सकता है और अगर वहाँ की नागरिकता प्राप्त कर लिया तो वहाँ ज़मीन भी खरीद सकता है। पी वेंकैया ने किया था तिरंगा डिजाइन, एजुकेशनल जान हैरान रह जाएंगे। जी बिल्कुल, जम्मू कश्मीर का तिरंगा बिल्कुल अलग होता है। अभी आपको मैंने दिखा दिया था पिछले वीडियो में, अभी दिखाएंगे लास्ट में देखिएगा। 1956 में जम्मू कश्मीर का संविधान बनाया गया था। इसमें अस्थायी नागरिकता को परिभाषित किया गया है। इस संविधान के मुताबिक अस्थायी नागरिक वो व्यक्ति है जो 14 मई उन्नीस सौ चौवन को राज्य का नागरिक रहा हो या फिर उससे पहले के 10 वर्षों से राज्य में रह रहा हो, साथ ही उसने वहां संपत्ति हासिल की हो। जम्मू कश्मीर में क्या है लड़कियों के अधिकार, ध्यान दीजिएगा। जम्मू कश्मीर में रहने वाली लड़कियों को एक विशेष अधिकार है। अनुच्छेद 35 ए के तहत, यानी कि 35 ए के मुताबिक जम्मू कश्मीर की कोई लड़की किसी बाहर के लड़के से शादी कर लेती है तो उससे उसके सारे अधिकार खत्म कर दिए जाते हैं, साथ ही उसके बच्चों के अधिकार भी खत्म हो जाते हैं। मतलब वो जम्मू कश्मीर की नागरिक नहीं रह जाती है। और हाँ, अगर वो पाकिस्तान के नागरिक से किसी भी लड़के से शादी कर लेती है तो उस पाकिस्तानी को जम्मू कश्मीर की नागरिकता मिल जाती है, यानी कि उसके बच्चे को जम्मू कश्मीर का नागरिक भी माना जाता है। समझ गए ना आप, कितना उल्टा कानून है ना ये। इस अनुच्छेद को हटाने के लिए एक दलील दे दी जा रही है, ये दी जा रही है कि इसे संसद के जरिए लागू नहीं करवाया गया था। दूसरी दलील ये कि देश के विभाजन के वक्त बड़ी तादाद में पाकिस्तान से शरणार्थी भारत आए, इसमें लद्दाख की तादाद में शरणार्थी जम्मू कश्मीर राज्य में भी रह रहे हैं। जम्मू कश्मीर राज्य ने अनुच्छेद 35 ए के जरिए इन सभी भारतीय नागरिकों को जम्मू कश्मीर के अस्थायी निवासी प्रमाण पत्र से वंचित कर दिया। इन वंचितों में 80% लोग पिछड़े हैं और दलित हिंदू समुदाय से हैं।
इसी के साथ जम्मू कश्मीर में विवाह पर बसने वाली महिलाओं और अन्य भारतीय नागरिकों के साथ भी जम्मू कश्मीर सरकार अनुच्छेद 35 ए की आड़ में भेदभाव करती आई है। लोग पहुंचे थे सुप्रीम कोर्ट। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में दाखिल याचिका में लोगों ने शिकायत की थी कि अनुच्छेद 35 ए के कारण संविधान प्रदत्त उनके मूल अधिकार जम्मू कश्मीर भारत राज्य में छीन लिए गए हैं। लिहाजा राष्ट्रपति के आदेश से लागू इस धारा को केंद्र सरकार फौरन रद्द किया जाए, लेकिन आज तक कुछ भी नहीं हुआ। और अगर आप इसके बारे में कोई भी और भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप न्यूज़ सोर्स आज तक पर विजिट कर सकते हैं, क्योंकि ये जानकारी हमने आपको दिखाया आज तक के माध्यम से। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत thank you. PVR study को सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा। इस वीडियो में हमने जो रियल है वही दिखाने की कोशिश किया, ना तो इसमें कोई चेंज किया ना कोई बदलाव। आज के लिए बस इतना ही। एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत thank you. फिर से मिलेंगे अगली क्लास में इन्हीं बातों के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।